नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे Window Space Factor की इन Transformer. तो देखिए Transformer में Window Space Factor किस तरह से वेरी करता है, कौन से जो फैक्टर होते हैं जिस पर ये Window Space Factor depend करता है, ये आज हम जानेंगे। और ये कितना होता है किस Transformer के लिए, ये भी साथ में हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक सर्किट में। जैसा कि हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में देख लिया है कि इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक सर्किट में जो सिमिलरिटी होती है उसके बारे में। तो देखिए यहाँ यदि ये आप रेक्टेंगल जो शेप देख रहे हैं ये क्या है, Transformer की विंडो है। यदि आप इसका एरिया कैलकुलेट करेंगे, एरिया ऑफ विंडो, तो वो क्या होगा, area of window equals to height of window गुणा विड्थ ऑफ विंडो। तो ये जो है आपका इस विंडो का एरिया हो जाएगा, जिसमें ये आपकी हाइट रहेगी और ये आपकी विड्थ रहेगी। तो इस तरह से आप एरिया ऑफ विंडो जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे। चलिए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि विंडो जो होती है वो Transformer में कितनी होती है, किस Transformer में कितनी होती है और वो किस तरह की कंस्ट्रक्शन होती है। तो देखिए सबसे पहले ये जो है आपका सिंगल फेज Transformer है, कौन सा, कोर टाइप, और ये जो है ये आपका है थ्री फेज। जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं कि सिंगल फेज में आपकी विंडो जो है वो एक बन रही है और इसमें जो है विंडो आपकी दो बन रही है थ्री फेज में। और नंबर ऑफ टर्न्स की यदि अपने बात करें तो देखिए ये रेड कलर यदि प्राइमरी है तो ब्लू वाला सेकेंडरी रहेगा, ठीक है। और इसमें भी देखिए हर लेग पर ब्लैक और ब्लू जो है, क्योंकि ब्लैक यदि आप प्राइमरी लेते हैं तो ब्लू आपकी सेकेंडरी रहेगी। तो ये आपकी होगी कोर टाइप की कंस्ट्रक्शन। चलिए अब यदि अपने सेल टाइप की बात करें तो देखिए सेल टाइप में सिंगल फेज Transformer और थ्री फेज Transformer कुछ इस तरह का होता है, जिसमें विंडो की यदि अपनी बात करें तो देखिए सिंगल फेज में विंडो जो है वो टू होती है और इसमें विंडो जो होती है ये एक, ये आपकी दो और हाफ सेक्शन इधर और हाफ सेक्शन इधर, इसका मतलब आपकी टोटल तीन विंडो रहेगी। अब देखिए साथ ही अपने बात कर लेते हैं कि इसको सेल टाइप क्यों बोलते हैं। तो देखिए वाइंडिंग जो होती है वो इस कोर के द्वारा घिरी हुई रहती है, सराउंडेड बाय कोर, सो इसलिए इसको सेल टाइप बोलते हैं। आप यदि सिंगल फेज में भी देखेंगे तो वाइंडिंग जो है वो कोर के द्वारा घिरी हुई है, और यदि कोर टाइप की आप बात करेंगे तो इसमें देखिए आपकी वाइंडिंग जो है उसने क्या है, कोर को घेरे हुए हैं।
ठीक है, थ्री फेज में देखिए आपकी ये वाइंडिंग जो है वो क्या है, कोर को घेरे हुए है, तो इसका मतलब क्या हो गया, core is surrounded by winding, तो कोर टाइप हो गया, और winding is surrounded by core तो सेल टाइप हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम आ जाते हैं Window Space Factor पर। तो देखिए Window Space Factor जिसे हम के डब्ल्यू से लिखते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है, area of copper required divided by area of window. ठीक है, और के डब्ल्यू को आप लिख सकते हैं area of copper divided by area of window. तो ये जो फॉर्मूला है ये आपका Window Space Factor का होगा और ये हमेशा आपका एक से कम रहेगा। कम क्यों रहेगा? क्योंकि ये जो एरिया ऑफ विंडो है ये तो आपका कांस्टेंट है। अब वेरी होने वाली चीज़ क्या है, वो आपकी एरिया ऑफ कॉपर है, क्योंकि एरिया ऑफ कॉपर जो है वो क्या है, साइज़ पर डिपेंड करेगा। यदि आप कंडक्टर ज़्यादा लेंगे तो इंसुलेशन भी पर कंडक्टर पर आपको क्या करना होगा, ज़्यादा करना होगा। तो ये डिपेंड करेगा वोल्टेज रेटिंग और करंट रेटिंग पर, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो ये बात हो गई Window Space Factor की, जहाँ विंडो का एरिया तो इससे कैलकुलेट कर लेंगे और एरिया ऑफ कॉपर जो है वो क्या है, आप पर कंडक्टर का एरिया आप निकालेंगे और नंबर ऑफ कंडक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल जो कंडक्टर इसमें यूज़ होने वाले हैं वो आ जाएँगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जिस पर ये डिपेंड करता है। तो जिसमें पहला जो है वो है voltage rating, K V. Voltage rating जो होती है Transformer की, उस पर Window Space Factor क्यों डिपेंड करता है, तो देखिए आपका जो वोल्टेज रेटिंग होती है उसके अकॉर्डिंग इंसुलेशन जो होता है वो वोल्टेज रेटिंग पर डिपेंड करता है। यदि आप के we rating यदि आप बढ़ाएँगे, इसका मतलब क्या है, आप वोल्टेज रेटिंग बढ़ा रहे हैं तो इंसुलेशन भी क्या करना होगा, वो भी आपको ज़्यादा करना होगा। यदि आप पर कंडक्टर पर इंसुलेशन यदि लेयर आप ज़्यादा करेंगे तो क्या होगा, आपका कॉपर जो है ना वो तो कम हो गया ना, और ये आपका इंसुलेशन बढ़ गया, और इंसुलेशन बढ़ जाएगा तो इसका मतलब क्या हो गया, एरिया ऑफ कॉपर वो तो कम हो गया ना, और ये कम हो गया तो इसका मतलब के डब्ल्यू जो है वो भी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो इस केस में यदि वोल्टेज रेटिंग बढ़ाएँगे तो Window Space Factor आपका कम होगा। अब साथ में ये भी हम देखते हैं, देखिए डिस्ट्रीब्यूशन Transformer होता है, उसका जो Window Space Factor होता है के डब्ल्यू, वो कितना होता है, तो देखिए वो होता है 0.3 से 0.4 के बीच में। और पावर Transformer जो होता है, जिसे हम स्टेप अप Transformer बोलते हैं, तो पावर Transformer के केस में Window Space Factor जो होता है वो 0.2 से 0.3 के बीच में होता है। अब डिस्ट्रीब्यूशन का ज़्यादा क्यों होता है ये भी आप समझ गए होंगे, क्योंकि पावर Transformer होते हैं वो क्या है, फुल लोड पर काम करते हैं, उस पर लोड वेरिएशन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, इसलिए क्या है वो डिज़ाइन किए जाते हैं फुल लोड एफिशिएंसी के लिए। तो यहाँ पावर Transformer है वो वोल्टेज अप है, स्टेप अप है ना, तो वोल्टेज को वो बढ़ाते हैं, तो इसका मतलब वोल्टेज रेटिंग आप इंक्रीज करेंगे तो Window Space Factor तो कम होगा। और दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन Transformer जो होते हैं वो करंट रेटिंग पे डिपेंड करते हैं, क्योंकि लोड यदि वेरी होगा तो उसके अकॉर्डिंग करंट भी चेंज होगी, और यदि करंट रेटिंग आप बढ़ाएँगे इसका मतलब वोल्टेज रेटिंग तो कम होगी, क्योंकि टोटल पावर जो होती है वो क्या होती है, we into आई होती है। यदि आप वोल्टेज कम करेंगे तभी तो क्या करंट बढ़ पाएगी, और करंट यदि आप बढ़ाएँगे, वोल्टेज यदि आप कम करेंगे तो इंसुलेशन भी आपको कम करना होगा और कॉपर का एरिया जो है वो बढ़ जाएगा। करंट यदि आप बढ़ाते हैं तो इसका मतलब करंट को हैंडल करने के लिए कंडक्टर की साइज बढ़ानी होगी, कॉपर आपको ज़्यादा यूज़ में लेना होगा, तो कॉपर यदि आप ज़्यादा यूज़ करेंगे तो Window Space Factor ऑब्वियसली बढ़ेगा। चलिए नंबर टू यदि अपने देखें तो वो है केवीए रेटिंग ऑफ Transformer. तो देखिए केवीए रेटिंग किस तरह से डिपेंड करती है। यदि आप केवीए रेटिंग बढ़ाते हैं, यदि 500 केवीए और 1000 केवीए का Transformer आप यूज़ करते हैं, तो यदि आप केवीए रेटिंग बढ़ा रहे हैं तो इसका मतलब करंट रेटिंग बढ़ा रहे हैं, और करंट रेटिंग बढ़ा रहे हैं तो कंडक्टर का साइज जो है वो बढ़ाएँगे, क्योंकि कंडक्टर करंट ज़्यादा कब होगी, जब साइज ज़्यादा होगी, तभी तो वो कंडक्टर जो है वो करंट को हैंडल कर पाएगा। तो साइज बढ़ाएँगे तो इसका मतलब एरिया ऑफ कॉपर जो है वो बढ़ेगा, और इसके साथ ही Window Space Factor जो क्या होता है, area of copper divide by area of window, तो ये भी क्या होगा, बढ़ेगा।
ठीक है, तो यदि आप रेटिंग बढ़ाएंगे तो इसका मतलब करंट की रेटिंग बढ़ेगी, जिसकी वजह से साइज बढ़ेगी और साइज के साथ कॉपर जो है वो भी बढ़ेगा, और बढ़ेगा तो Window Space Factor भी ऑलरेडी बढ़ेगा, जैसा कि हमने डिस्ट्रीब्यूशन Transformer में देखा। तो इस तरह से केवीए रेटिंग पर जो है वो Window Space Factor depend करता है। यदि आप केवीए रेटिंग बढ़ाएंगे तो Window Space Factor बढ़ेगा। चलिए नंबर तीन जो है वो है क्लास ऑफ इंसुलेशन। यदि आप इंसुलेशन पर कंडक्टर पर थिकनेस यदि आप बढ़ाते हैं, इंसुलेशन की थिकनेस यदि आप बढ़ाते हैं कि ये यदि आप मोटा इंसुलेशन यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब इंसुलेशन ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, और थिकनेस बढ़ाने का मतलब आपका एरिया ऑफ कॉपर क्या होगा, कम होगा। थिकनेस इंक्रीज करने का मतलब हो गया, क्योंकि आपका स्पेस तो फिक्स है ना, तो इसमें आपका ये कॉपर हो गया और ये आपका इंसुलेशन हो गया, और इंसुलेशन आप थिकनेस बढ़ाएंगे तो एरिया कॉपर का कम हो जाएगा और उसी रेशियो में आपका Window Space Factor भी कम हो जाएगा। तो इसलिए थिकनेस पर भी आपका Window Space Factor depend करेगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.